दोस्तो नमस्कार मैं एकलिस गुरू एक बार फिर आपका स्वागत करता हूँ मानस प्रबोध आश्रम घोगरा से घोगरा ना घोगरा जो सौसर में जामसावरी के जो हनुमान जी हैं लेटे हुई हनुमान जी वहां से मुश्कल से दो किलोमेटर की दूरी पर एक बहुत सु परिक्रमा किया करते थे मान नर्मदा की स्वयंभू संकर जी का मंदिर है अन्यपूर्णा देवी का मंदिर है और तुलसी दाश जी का मंदिर भी यहां पर है बहुत खूबसूरत जगह है बहुत सुन्दर जगह और किनारे पर जाम नदी बह रही है तो जाम नदी के किनार मानस प्रबोध आस्रम बहुत सुन्दर बहुत खूपसूरत आस्रम है जब भी आप जाम साउन लियाए एक बार इस आस्रम में जरूर आए और यहां कुछ समय बिताईए आपके मन को बड़ी सांती मिलेगी बहुत अच्छा लगेगा आईए अब हम चलते हैं आस्रम के अंद कर और देखते हैं क्या-क्या यहां चीजें हैं क्या-क्या गतिविदियां चल रही हैं कुछ निर्मान कारी भी चल रहे हैं वो सब हम चलकर देखते हैं जाम साउनली हनुमान मंदिर के पास एक पहाड़ी पर इस्थित है मानस प्रबोध आस्रम मान नर्मदा के साधक तपस्वी संत नित्यानंद जी यहां निवास किया करते थे उन्हीं के द्वारा बनाया गया आस्रम है मानस प्रबोध आस्रम यहां शिवरात्री पर एक मेले का आयोजन किया जाता है जय गुरुदेव गुरुदेव के चरण विराजित हैं प्रक्ष के नीचे बश्डे को दूद पिलाते हुए गाय की बहुत सुन्दर प्रतिमा अब हम चल रहे हैं महा माया मा अनपूर्णा देवाले में मा अनपूर्णा के मंदिर में सर्व मंगल मांगल्यई शिवे सर्वार्थ साधी के सरण्य त्रम्ब के गौरी नारा यणी नमोस्त ते मा अनपूर्णा के दर्सन करने के बाद अब हम चलते हैं नरमदेश्वर महादेव के दर्सन करने और ये सिवलिंग बर्मान घाट से लाए गए हैं स्वामी नित्यानंद जी द्वारा हर हर महादेव शंभू हर हर महादेव हर हर महादेव आईए अब हम संत स्री नित्यानंद जी के आशन कक्ष में प्रवेश करते हैं और दर्सन करेंगे नित्यानंद जी के संत स्री नित्यानंद जी सरसुती ने ही मानस प्रबोध आश्रम की स्थापना की आपका समाधी स्थल गाडर बाड़ा के गाउं टिम्राबन में नर्मदा तट पर है ये स्वामी जी का रथ है और इसी रथ को लेकर साथ में स्वामी जी नरम्दा की परिक्रमा किया करते थे निर्माना धीन आस्त्रम महे सजी हनुमान जी का मंदिर भी निर्माना धीन है ये जो नदी हम देख रहे हैं ये है जाम नदी जाम नदी के तटपर बसा हुआ ये बहुत ही खुबसूरत बहुत ही सुन्दर मानस प्रबोध आस्त्रम है सुमेर कूट घूगरा स्वामी जी यहां आये पिपला में आये उनने रामायन की और फिर उनको इस्थान चाहिए था उस समय खंड़ा मतलब कुछ भी नहीं था खास की जोपड़ी बना के वो रहे हुए उसके बाद उनको प्रेरना मिली तो नर्वदे भगवान की नर्वदे शर्वगवान की देवलिंग लेकर आये अच्छा बुलाए और यहां स्तापन जी अच्छा बहुत बढ़िया और कब तक रहे स्वामी जी यहां कब से रहे यह स्वामी जी दोजार शार यहने सन अठहतर से रहे अठहतर से यहां रहे हां और 2004 में उनका ब्रहमलीन हुआ टिम्राउन घाट मे यह गोश्वामी तुलसी दाश जी का मंदिर है वाह बहुत खुटस्परत पतिमा तुलसी दाश जी की बहुत खुबसूरत गुपतिस और महा देव की प्रतिमा यह भोजन साला है भोजान प्रिसाद ग्रहन कर सकते हम यहां बैटके अच कुछह नहीं चलता यह बहौत बढ़ी है सादा खाना है जी नास्तान मिलता है सुबहिए और बोजन प्रसादी भोग लग्के बहुत बढ़ी जी अन्यपुरूना के मंदिर के चारों तरफ नो देविया विराजमान है दोस्तों मानस प्रबोध आस्रम कैसा लगा आपको अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक शेर कर चैनल को सब्सक्राइब करें बल आइकों ट्रेस करना बिल्कुल ना भूले हैं बहुत-बहुत धन्यवाद